C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का पहला पाठ। चलो Chalein School, पृष्ठ एक। आओ कुछ बच्चों से मिलें और देखें कैसे कैसे ये बच्चे school पहुँचते हैं। बाँस से बना पुल, ये है असम। हमारे यहाँ बारिश बहुत होती है। कभी-कभी तो चारों तरफ़ घुटनों तक पानी भर जाता है। फिर भी हम school जाने से नहीं रुकते। एक हाथ में किताबें उठाते हैं और दूसरे हाथ से बाँस को पकड़ते हैं। हम जल्दी-जल्दी बाँस और रस्सी से बना पुल पार कर जाते हैं। चलो करके देखें। कुछ ईंटें लो, इन्हें किसी खुली जगह पर सीधी लाइन में रखो। अब इन पर चलने की कोशिश करो। क्या यह आसान लगा? अपनी टीचर की मदद से चार पाँच बांसों को बांधकर एक छोटा सा पुल बनाओ। उस पर चलकर देखो। तुम्हें कैसा लगा? गिरे तो नहीं? कई बार चलोगे तो आसान लगने लगेगा। जूते या चप्पल पहनकर पुल पर चलना ज़्यादा आसान होगा या नंगे पैर? बताओ ऐसा क्यों? पृष्ठ दो। ट्रॉली से। ये लद्दाख है। लद्दाख के बच्चे कहते हैं, school पहुँचने के लिए हमें रोज़ नदी पार करनी होती है। खूब चौड़ी और गहरी नदी। नदी के पार जाती हुई मज़बूत लोहे की रस्सी होती है। यह दोनों तरफ़ से भारी पत्थरों या पेड़ों से कसकर बंधी रहती है। ट्रॉली या लकड़ी से बना झूला पुली की मदद से इस रस्सी पर सरकती है। हम चार पाँच बच्चे एक साथ ट्रॉली में बैठ जाते हैं और पहुँच जाते हैं नदी के उस पार। करके देखो। यहाँ एक चित्र दिखाया गया है जिसमें बच्चे कुएँ से बाल्टी खींच रहे हैं। एक बच्चा बिना पुली के पानी निकाल रहा है और दूसरा बच्चा पुली की सहायता से कुएँ से पानी निकाल रहा है। दोनों चित्रों में पुली का अंतर है। इन दोनों में से किस तरह से खींचना आसान होगा, पुली यानी घिरनी के साथ या बिना पुली के? अपने Aas Paas देखो, तुम कहाँ-कहाँ पुली का प्रयोग देखते हो, उनकी सूची बनाओ। तुम भी चरखी या खाली धागे की रील से पुली बनाकर कुछ सामान उठाने की कोशिश करो। पृष्ठ तीन।
सीमेंट का पुल। हमें भी कई बार कई जगह पानी पार करना पड़ता है, तब हम भी पुल से जाते हैं। ये सीमेंट ईंटों और लोहे के सरियों से बने होते हैं। पुल पर चढ़ने उतरने के लिए सीढ़ियाँ भी होती हैं। यह पुल बाँस के बने पुल से किस तरह अलग है? अंदाज़ा लगाओ, इस पुल को एक समय पर कितने लोग पार कर सकते हैं? तुमने देखा कि कैसे बच्चे अलग-अलग पुलों की मदद से ऊबड़ खाबड़ रास्ते और नदियों को पार करके school पहुँचते हैं। अगर तुम्हें मौका मिले तो तुम कौन से पुल से जाना चाहोगे और क्यों? school जाने के लिए क्या तुम भी कोई पुल पार करते हो? वह पुल कैसा दिखाई देता है? उसका चित्र बनाओ। अपने दादा दादी से पता करो कि उनके बचपन के समय में पुल कैसे होते थे। पृष्ठ चार। अपने Aas Paas किसी पुल या पुलिया को देखो और उसके बारे में कुछ बातें पता करो। वह कहाँ बना है? पानी पर, सड़क पर, पहाड़ों के बीच या कहीं और? पुल को कौन-कौन पार करता है? लोग ही जाते हैं या जानवर और गाड़ियाँ भी? क्या वह पुल पुराना सा लगता है या नया? पता करो कि वह पुल किन-किन चीज़ों से बना है। उन चीज़ों की सूची बनाओ। उस पुल का चित्र कॉपी में बनाओ। पुल पर चलती ट्रेन, गाड़ियाँ, जानवर और लोग दिखाना मत भूलना। सोचो, अगर वह पुल नहीं होता तो क्या-क्या परेशानियाँ होती। कुछ अन्य तरीके देखें जिनसे बच्चे school जाते हैं। केरल, वल्लम। केरल के कुछ भागों में बच्चे पानी को पार करने के लिए वल्लम यानी लकड़ी की बनी छोटी सी नाव में बैठकर school तक पहुँचते हैं। पृष्ठ पाँच। क्या तुमने किसी और तरह की नाव देखी है? पानी पार करने के और क्या तरीके हो सकते हैं? क्या तुम भी कभी ऊँट गाड़ी या तांगे पर बैठे हो? कहाँ? खुद चढ़े थे या किसी ने बैठाया था? तुम्हें उस गाड़ी पर बैठकर कैसा लगा? अपना अनुभव कक्षा में बताओ। राजस्थान ऊँट गाड़ी। रेगिस्तान के बच्चे बोले, हम रेगिस्तान में रहते हैं। हमारे यहाँ दूर दूर तक रेत ही रेत नजर आती है। दिन में तो रेत खूब तपती है। हम ऊँट गाड़ी में बैठकर school पहुँचते हैं।
मैदानी इलाके का एक गाँव। बैलगाड़ी। मैदानी इलाके के बच्चे बोलते हैं, हम बैलगाड़ी पर बैठकर हरे भरे खेतों में से धीरे धीरे निकलते हुए school पहुँचते हैं। तेज धूप या बारिश हो तो हम अपनी छतरियाँ खोल लेते हैं। पृष्ठ छः। क्या तुम्हारे यहाँ भी बैलगाड़ियाँ होती हैं? क्या उसमें छत होती है? उसके पहिए कैसे होते हैं? बैलगाड़ी का चित्र कॉपी में बनाओ। साइकिल की सवारी। यहाँ एक चित्र है जिसमें कुछ लड़कियाँ साइकिल चलाते हुए जा रही हैं। वे कहती हैं, हम लंबे रास्तों पर साइकिल चलाकर school जाते हैं। पहले तो school दूर होने के कारण कई लड़कियाँ school जा ही नहीं पाती थीं, पर अब सात आठ लड़कियों की टोली मुश्किल रास्तों को भी पार कर जाती है। अब बताओ, तुम्हारे school में कितने बच्चे साइकिल से आते हैं? क्या तुम्हें साइकिल चलानी आती है? यदि हाँ तो किससे सीखी? पृष्ठ सात। यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें बाइक के पीछे लकड़ी के फट्टों से बैठने की जगह बनाई गई है, जिसमें कुछ बच्चे बैठे हैं। ये बच्चे कहते हैं, यह है जुगाड़। हमारी गाड़ी का नाम है जुगाड़। यह फटफट करती हुई चलती है। है ना शानदार? आगे से देखो तो मोटर बाइक की तरह दिखाई देती है, पर पीछे से लकड़ी के फट्टों से बनी है। क्या तुम्हारे इलाके में भी इस तरह की गाड़ी होती है? तुम्हारे यहाँ इसे क्या कहते हैं? तुम ऐसी गाड़ी में बैठना पसंद करोगे? बताओ क्यों? क्या तुम बता सकते हो इसे जुगाड़ क्यों कहते हैं? जुगाड़ पुराने बचे सामान के इस्तेमाल से बनता है। तुम भी कुछ चीज़ों के जुगाड़ से कोई नई चीज़ बनाओ। सोचो, क्या ऐसी कोई जगह है जहाँ इनमें से कोई भी गाड़ी नहीं पहुँच सकती? हाँ, ऐसी जगह भी हैं। पृष्ठ आठ। जंगल से जाते बच्चे। school पहुँचने के लिए हमें घने जंगल से निकलना पड़ता है। कहीं कहीं जंगल इतना घना होता है कि दिन में भी रात जैसा लगता है। उस सन्नाटे में कई पक्षियों और जानवरों की आवाज़ें सुनाई देती हैं। अब बताओ, क्या तुम कभी घने जंगल या ऐसी किसी जगह से गुजरे हो? कहाँ? अपने अनुभवों के बारे में कॉपी में लिखो। क्या तुम कुछ पक्षियों को उनकी आवाज़ों से पहचान सकते हो? कितनों की आवाज़ खुद निकाल सकते हो? आवाज़ निकालो। बर्फ़ पर चलते बच्चे।
देखो हम कैसे school पहुँचते हैं। मीलों फैली बर्फ़ पर चलकर हम हाथ पकड़ पकड़ कर बर्फ़ पर पैर जमाते हुए ध्यान से चलते हैं। ताज़ी बर्फ़ में पैर धंस जाते हैं। अगर बर्फ़ जमी हुई हो तो फिसल भी सकते हैं। क्या तुमने इतनी ज़्यादा बर्फ़ देखी है? कहाँ पर? फ़िल्मों में या कहीं और? पृष्ठ नौ। क्या ऐसी जगहों पर हमेशा ही बर्फ़ रहती है? क्यों? अब बारी है उत्तराखंड की। उत्तराखंड के बच्चे बोलते हैं, ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते, हम पहाड़ी इलाकों में रहते हैं। यहाँ दूर दूर तक ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते हैं। मैदानों या शहर में रहने वाले बच्चों को भले ही मुश्किल लगे, हम तो भागते हुए पहाड़ी रास्ते पार कर जाते हैं। चाहे घने जंगल हों, खेत हों, पहाड़ हों या फिर दूर दूर तक फैली बर्फ़, हम बच्चे school पहुँच ही जाते हैं। क्या school पहुँचने में तुम्हें भी कोई परेशानी होती है? तुम्हें किस महीने में school जाना सबसे अच्छा लगता है और क्यों? तो फिर मेरी चाल देखना। मैदान में या school में किसी खुली जगह पर सब बच्चे इकट्ठे हो जाओ। अब बताई गई स्थितियों में तुम कैसे चलोगे? करके दिखाओ। अगर ज़मीन एकदम गुलाब की पंखुड़ियों जैसी हो, अगर ज़मीन कांटों भरे मैदान में बदल गई हो और Aas Paas ऊंची ऊंची घास हो, अगर ज़मीन ठंडी ठंडी बर्फ़ से ढक गई हो, क्या हर बार तुम्हारी चाल बदली? चर्चा करो। पृष्ठ दस। सजा? नहीं। बच्चों की कलम से। टेस्ट में फेल हो गए तो तीस डंडे, टेस्ट में मस्ती की तो पंद्रह डंडे, अगर होमवर्क नहीं किया तो आठ डंडे, नाखून, दांत, ड्रेस साफ सुथरे ना हों तो तीस दंड बैठक। अगर टीचर क्लास में ना होने पर मस्ती करोगे तो दो घंटे तक एक पैर के बल पर खड़े रहना। अगर आधी छुट्टी के बाद समय पर क्लास में नहीं पहुँचे तो एक घंटे तक दोनों हाथों को ऊपर करके बेंच पर खड़ा होना। कक्षा पाँच के सागर मिश्रा ने लिखा है ये। बताओ, क्या तुम्हारे school में भी सज़ा मिलती है? किस तरह की सज़ा मिलती है? तुम क्या सोचते हो, school में सज़ा होनी चाहिए?
यदि तुम्हारा ऐसी किसी घटना से सामना हो तो तुम किसे बताओगे? कैसे शिकायत दर्ज करोगे? क्या सज़ा देना ही गलत काम के सुधार का तरीका है? school के लिए ऐसे नियम बनाओ जिनसे बिना सज़ा के school में सुधार हो। अपने सपनों के school का चित्र कॉपी में बनाओ और कक्षा में उस पर अपने साथियों से बातचीत करो। चलो Chalein School. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का पहला पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.